जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। स्वागत है आप सबका तंत्र रहस्य और शमशान से जुड़े देवताओं और उनकी साधनाओं से संबंधित वीडियो श्रृंखला की इस दूसरी वीडियो में। अगर हम लोग तंत्र के इतिहास को देखें और उसका विश्लेषण करें तो तंत्र को तीन भागों में विभक्त किया जा सकता है। आगम और निगम तंत्र पहला, जो कि भगवान शिव और माता पार्वती के मुख से निकला हुआ तंत्र है। दूसरा है शाबर तंत्र, जिसके मूल देवता और मूल सृजनकर्ता भगवान शिव ही हैं, परंतु जिसे आम भाषा में या यूँ कह लीजिए कि जनमानस के प्रयोग की भाषा में इसे बताया गया है। और तीसरा है ग्रामीण या shetriy tantra, जो पूर्ण रूप से शाबर तो इसे नहीं कह सकते, लेकिन ये एक तरीके से शाबर मंत्रों का ही उपतंत्र है, शाबर तंत्र का ही उपतंत्र इसे कहा जा सकता है। तो बात करते हैं हम लोग सबसे पहले तंत्र के देवताओं के बारे में। हम लोग एग्जाम्पल के रूप में, उदाहरण के रूप में हम लोग आगम और निगम तंत्र की बात करते हैं। तो जब भगवान शिव ने माता पार्वती को तंत्र का ज्ञान दिया तो उन्होंने माता पार्वती को तंत्र को प्रयोग के माध्यम से जानने के लिए कहा। और यही फ़र्क है तंत्र में और वेदों में, क्योंकि तंत्र क्या है, तंत्र एक प्रयोगात्मक शैली है जिसे केवल प्रयोग करके ही जाना जा सकता है। और ये प्रयोग उस साधक के संकल्प पे, उसके दृढ़ निश्चय पे और उसके भाव पे, उसके तपोबल पे निर्भर करते हैं कि उसको प्रयोग करने के बाद में उसकी क्या अनुभूतियाँ होती हैं। ये वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक मनुष्य एक साधक बनता है और साधक बनने के बाद वो अपने आप को ईश्वर के साथ समरूप करता है। समरूप अर्थात कि एक रूप करता है, जिसके अंदर की भगवान शिव में और उस साधक में कोई अंतर नहीं रह जाता। परंतु ये हमारा दुर्भाग्य है कि समय के साथ साथ तंत्र की परिभाषा या तंत्र के प्रति लोगों की समझ जो है वो बदल चुकी है। आज तंत्र का अर्थ केवल इतना रह गया है कि हम तंत्र के माध्यम से अपनी भौतिक आवश्यकताओं को पूर्ण कर सकें, ठीक है, तंत्र के माध्यम से हम केवल चमत्कार दिखा सकें। तंत्र जो कि एक माध्यम था पार्वती को अपने आदिशक्ति स्वरूप का बोध करवाने का, वो तंत्र आज केवल भौतिक सुख सुविधाओं की पूर्ति का साधन बन के रह गया है, एक जादू का, जादू की वस्तु बन के रह गया है, जिसके अंदर की तांत्रिक लोगों को चमत्कार दिखाता है और उनसे पैसे ले लेता है। तंत्र का प्रयोजन कभी भी भौतिक सुख सुविधाओं को प्राप्त करना नहीं था। तंत्र ईश्वर प्राप्ति का वो सुगम मार्ग था जिसे हम कहते हैं आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो परम गति, अर्थात कि आत्मा से परमात्मा तक की यात्रा और परमात्मा से परम गति तक की यात्रा। इसे हम कहते हैं कि आत्मा को उस परमात्मा के साथ जोड़ने की प्रक्रिया, ठीक है, जिसे सरलता के साथ में पूर्ण किया जा सकता है।
सरलता के साथ क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि यदि हम दूसरे मार्गों की बात करें, योग मार्ग की बात करें या फिर हम भक्ति मार्ग की बात करें, तो इसके अंदर जो विधियाँ हैं या फिर इसके अंदर जो अपेक्षाएँ हैं वो थोड़ी सी बढ़ जाती हैं एक साधक के रूप में। मतलब आपको एक साधक के रूप में तंत्र के अंदर यदि दस परसेंट अपना देना है तो वहीं दूसरे मार्गों में आपको अपना नब्बे परसेंट या अस्सी परसेंट देना पड़ेगा। ठीक है। तंत्र के अंदर कुछ ऐसी विधाओं को, कुछ ऐसी विधियों को दिया गया जिनके प्रयोग से आत्म अनुभूतियों की जो प्रक्रिया है उसे कई गुना तक बढ़ाया जा सकता है। अन्य मार्गों में ये प्रक्रिया जो है थोड़ी सी लंबी हो सकती है। ठीक है, और यही तंत्र का वास्तविक रहस्य है, यही तंत्र का वास्तविक रूप है। पर आज के समय में तंत्र क्या बन चुका है? क्या कभी किसी ने इस पर ध्यान दिया कि आज के समय में तंत्र को किस तरीके से परिभाषित किया जाता है? जो हम बात करते हैं कि एक तांत्रिक को वो सम्मान और प्रतिष्ठा समाज में नहीं मिल पाती जो एक संत को मिलती है, उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि आज जिस तंत्र को हम जानते हैं वो तंत्र सिर्फ चीज़ों को पाने का, उन कुछ सुख सुविधाओं को भोगने तक ही सीमित रह गया है। जब एक साधक कोई साधना करता है तो अब वो अपनी स्वयं की ऊर्जाओं को बढ़ाता है और उस स्तर तक लेकर के जाता है जहाँ की वो ईश्वरीय तत्व के साथ एकाकार हो जाता है। ये प्रक्रिया अन्य मार्गों में से भी संभव है, जैसे कि योग मार्ग में हम लोग योग योग अभ्यास के द्वारा इस प्रक्रिया को प्राप्त करते हैं या पूर्ण करते हैं। ठीक है, परंतु तंत्र के अंदर ये प्रक्रिया जो होती है थोड़ी सी तेज़ हो जाती है। ठीक है, इसका कारण क्या है कि तंत्र हमें कुछ ऐसी पद्धतियाँ प्रदान करता है, कुछ ऐसी विधियाँ प्रदान करता है, चाहे वो क्रियाओं के माध्यम से हो, चाहे वो यंत्र प्रयोग के माध्यम से हो, चाहे वो ध्यान प्रक्रियाओं के समन्वय से हो। ठीक है, और जब व्यक्ति स्वयं की चेतना को ईश्वरीय चेतना के साथ जोड़कर समरूपता को प्राप्त करता है तो वो उन सारे दैवीय गुणों को धारण करने के योग्य बन जाता है जिन गुणों का वर्णन हमारे वेदों या पुराणों में एक देवता को लेकर के किया जाता है। ठीक है, उसके बाद वो एक दिव्य शक्तियों से संपन्न एक दिव्य पुरुष बन जाता है। पर यहाँ पर एक समस्या हो जाती है। यहाँ पर समस्या ये हो जाती है कि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति इन चीज़ों का मूल समझने का प्रयास नहीं करता। ठीक है, मूल यानी कि जड़। ठीक है, और लोगों को जड़ केवल इतनी दिखाई देती है कि केवल चमत्कार दिखाने वाला जो व्यक्ति होता है, या फिर अगर आप साधनाओं से या तंत्र के मार्ग से चमत्कार कर सकते हैं, ठीक है, तो ही वो, तो वही तंत्र है। यदि आप अपनी रोज़मर्रा की मुसीबतों को दूर कर सकते हैं, आप अपने दैनिक परेशानियों को दूर कर सकते हैं, तो वही तंत्र है। ठीक है, हम एक उदाहरण लेते हैं कि जैसे कि कोई व्यक्ति है, अगर वो उसके जीवन में कोई समस्या है और वो अपनी समस्या से परेशान होकर के अपने उस परेशानी के निदान के लिए जब उसको उपाय ढूंढना शुरू करता है तो उसको वो उपाय भौतिक जीवन में नहीं मिलते।
और अपनी अल्प बुद्धि के कारण वो वेदों और पुराणों के अंदर या शास्त्रों के अंदर वर्णित उपायों को समझ नहीं पाता। तो उन उपायों को ढूंढते हुए वो पहुंचता है कुछ ऐसी जगहों पे, ठीक है, वो कुछ ऐसे स्थानों पे पहुंचता है जहाँ पे विभिन्न प्रकार की ऊर्जाओं द्वारा समाधान किए जाते हैं और यहीं पे प्रकट होते हैं, यहीं पे प्रादुर्भाव होता है gramin tantra का, shetriy tantra का और ग्रामीण और shetriy tantra के जो देवता होते हैं इनका। ठीक है, जब हम बात करते हैं gramin tantra की या shetriy tantra की, तो इनके अंदर कभी भी इस तरह की बातें नहीं होती जैसे कि हम बातें करते हैं ब्रह्म ऊर्जा, ब्रह्म चेतना, ब्रह्मानुभूति, समाधि, शक्तिपात। इनके अंदर इन चीज़ों की बातें नहीं होती। ठीक है, इनके अंदर अलग ही बातें होती हैं। ठीक है, और इनके अंदर बातें किस तरीके से होती हैं कि इस देवता को ये भोग लगता है, इस देवता की ये विधि है, इस देवता को ये चढ़ता है, वो चढ़ता है। ठीक है, कभी भी इनके अंदर समाधि की बातें नहीं होती, कभी भी इनके अंदर जो होती है कृपा की बातें नहीं होती। ठीक है, तो ये चीज़ें होती हैं। जब कोई व्यक्ति इन देवताओं के पास में जाता है या फिर इन देवताओं की उपासना करने वाले व्यक्तियों के पास जाता है, ठीक है, वो क्या करता है कि वो अपने उस देवता से प्रार्थना करता है, उसको आदेश लगाता है, जो भी बोलता है, ठीक है, उसके बाद में वो उनका भोग उनको देता है और सामने वाले व्यक्ति की मनोकामना उनसे बताता है और चमत्कारिक रूप से उस व्यक्ति की वो मनोकामना जो है या इच्छा कह लीजिए वो पूर्ण हो जाती है या फिर उसकी जो समस्या होती है वो दूर हो जाती है। ठीक है, उत्तर भारत से लेकर के दक्षिण भारत तक नब्बे परसेंट जो तांत्रिक हैं वो यहीं कार्य करते हैं। ठीक है, केवल दस परसेंट तांत्रिक ऐसे हैं जो वैदिक मार्ग का अनुसरण करते हैं, दक्षिण मार्ग का अनुसरण करके वो लोगों की परेशानियों को दूर करने का आ, बोलते हैं ना कि प्रयास करते हैं। ठीक है, नब्बे परसेंट जो तांत्रिक हैं वो केवल और केवल इसी मार्ग से या इन्हीं विधियों से देवी देवताओं को या ग्रामीण देवताओं को सिद्ध करके उनसे कार्य करवाने को ही तंत्र कहते हैं। ठीक है, उन लोगों के लिए तंत्र का केवल इतना ही मतलब है कि आपने देवता को भोग दिया, देवता ने आपका काम किया, आपका बात खत्म। ठीक है, देवता क्या होता है? देवता क्या कोई इंसान होता है? देवता कोई मनुष्य होता है या फिर देवता भगवान होते हैं? कौन होता है देवता? देवता कोई इंसान नहीं है। ठीक है, देवता का अर्थ होता है कि ऐसी ऊर्जा, एक ऐसा स्वरूप या एक ऐसा तत्व जो जनमानस के कल्याण के लिए कार्य करता है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो कौन है। ठीक है, आपको किसी भी चीज़ को मानने से, किसी को पूजा करने से और समर्पण रखने से अगर वो तत्व आपका कल्याण करता है या आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करता है तो वो तत्व आपके लिए देवता है। आज के समय के हिसाब से देवता की परिभाषा यही है, परंतु क्या ये सत्य है? उदाहरण के लिए अगर हम बात करें आपके घर में कोई समस्या है, उसके निदान के लिए आप किसी भगत के पास जाते हो, वो अपने देवता से प्रार्थना करता है, उसे आदेश देता है और भोग ला देता है और आपका कार्य हो जाता है और आप उसे ही तंत्र समझ लेते हो, जैसे कि मैंने पहले बोला अभी, ठीक है। और आप उसी को तंत्र का वास्तविक रहस्य मान लेते हो, उसी को तंत्र का वास्तविक स्वरूप मान लेते हो और उसी ऊर्जा को या उस शक्ति को जिस शक्ति के माध्यम से आपका काम किया गया, आप उसे ही देवता मान लेते हो, ठीक है। बिना इस बात को समझे कि जिसे हम तंत्र मान रहे हैं, जिसे हम देवता मान रहे हैं, उसका वास्तविक रहस्य क्या है, उसका वास्तविक रूप क्या है, उसकी ऊर्जा का स्रोत क्या है, उस शक्ति की योनि क्या है, उस शक्ति की श्रेणी क्या है, वो किस प्रकार की शक्ति है और वो किस प्रकार की शक्ति को धारण करती है, यानी कि किस प्रकार की शक्ति का उसके ऊपर नियंत्रण है। उदाहरण के लिए ऐसे बहुत सारे तत्व हैं, ऐसी बहुत सारी ऊर्जाएं हैं। मैं क्षमा चाहूँगा कि मैं यहाँ पे इन्हें ऊर्जा ही बोलूँगा, मैंने इन्हें यहाँ पे देवता नहीं बोलूँगा, ठीक है। विभिन्न प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं और विभिन्न प्रकार के तत्व ऐसे होते हैं, ठीक है। जैसे कि वीरों की बात होती है, जिसमें विभिन्न प्रकार के वीर आते हैं, विभिन्न प्रकार के masaan होते हैं, ठीक है। जैसे बुलाकी मसान हुआ, नूरिया मसान हुआ, ठीक है। छप्पन कलवों की बात कहते हैं, कुछ लोग सत्तावन कहते हैं, कुछ लोग छप्पन कहते हैं। तो उन कलवों के अंदर में एक kalwa पवन करके गाते हैं, ठीक है। ऐसे अनेक बहुत सारी ऐसी ऊर्जाएं हैं और बहुत सारे ऐसे तत्व हैं जिन्हें देवता कहा जाता है, जिनके जो उपासक होते हैं उन्हें देवता कहते हैं। परंतु क्या ये वाकई में ब्रह्म ऊर्जाएं हैं? क्या ये वाकई में दैवीय ऊर्जाएं हैं? क्या ये वाकई में कोई देवतुल्य शक्ति है? या वाकई में ये कोई किसी भी प्रकार का देवत्व धारण करते हैं? क्या चमत्कार दिखाने से वो व्यक्ति देवता बन जाता है? या चमत्कार दिखाने से वो शक्ति देवता बन जाती है? ठीक है, क्या इन देवताओं के अंदर या इन ऊर्जाओं के अंदर इतना सामर्थ्य है कि वो अपने साधक को मुक्ति, सद्गति और ईश्वर के साथ समरूपता, जैसे कि मैंने पहले कहा कि आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो परम गति, ठीक है, क्या ये देवता अपने साधक को ये चीज़ें दे सकते हैं? ठीक है, जो इस बात को जान लेता है, जो मैंने अभी बोली कि आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो परम गति, जो इस बात को जान लेता है वो अपनी आत्मा में ही परमात्मा को देखने लगता है, उसे अपने अभ्यास से अपनी आत्मा में धारण कर लेता है और अंत में उसी में विलीन हो जाता है। क्या इन शक्तियों के अंदर इतना सामर्थ्य है कि वो अपनी पूजा करने वाले साधक को या उपासक को उस परम गति तक ले जाएं? ये जानना बहुत आवश्यक है। ये एक बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जिसका उत्तर आप सबके पास होना चाहिए कि जिनकी आप पूजा कर रहे हो, क्या उस देवता के अंदर इतना सामर्थ्य है, क्या उस देवता के अंदर इतना तेज है और तपोबल है कि वो अपने तपोबल के सहारे पर आप लोगों को उस परम तत्व तक ले जाए जिस परम तत्व तक जाना हर तांत्रिक का या हर वेदा तांत्रा तंत्राचार्य का लक्ष्य होता है।
केवल क्रियाएं करने से, भोग चढ़ा देने से, बलि दे देने से तंत्र नहीं होता। तंत्र को समझिए, तंत्र एक ऐसा अद्भुत पुरातन विज्ञान है जो आज के भौतिक विज्ञान से कहीं अधिक प्रकार, कहीं अधिक प्रकार से प्रशस्त है, उससे अधिक प्रखर है और आज के भौतिक विज्ञान से ये बहुत अधिक शक्तिशाली है। इसकी क्षमताएं तीन आयामों से, जिसे हम थ्री डायमेंशंस कहते हैं, तीन आयामों से परे हैं। इस तंत्र की क्षमताएं वो हैं कि ये काल को चुनौती दे सकता है। काल यानी कि यहाँ पे समय को कहा जा रहा है, वो समय को चुनौती दे सकता है। परंतु इसको साधने के, इसको साधने के लिए साधक को शक्तिशाली, दृढ़ निश्चयी और भावपूर्ण होना चाहिए। एक ऐसा व्यक्ति जो तंत्र को साधना या क्षमा कीजिएगा, एक ऐसा व्यक्ति जो तंत्र को साधता है वो मात्र एक तांत्रिक नहीं होता, वो एक तंत्राचार्य होता है। हमारे हिंदू सनातन धर्म में ऐसे बहुत सारे तंत्राचार्य हुए हैं, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति हुए हैं, ठीक है, जिन्होंने ऐसे बहुत सारे संत महात्मा हुए हैं जिन्होंने अपनी तपस्या के बल पे, अपनी साधनाओं के बल पे उस श्रेणी पे आए जहाँ की वो तंत्राचार्य बने। उन्होंने तंत्र क्षेत्र में अपना योगदान दिया और उस बात को सिद्ध किया कि यदि व्यक्ति के भाव शुद्ध हों, निश्चय हो, ठीक है, उसका निश्चय प्रबल हो और वो साधकों, साधनाओं के प्रति उत्साहित हो, तो वो उस स्थिति तक पहुंच सकता है जिसमें वो स्वयं शिवरूप हो जाता है। जिसका जीवंत उदाहरण है बाबा कीनाराम, बाबा श्री रामकृष्ण परमहंस है, जिनका जीवंत उदाहरण तैलंग स्वामी है। ये वो संत महात्मा हैं जिन्होंने मनुष्य होते हुए साधना क्षेत्र में कदम रखा, एक उच्च कोटि के साधक बने और अपनी साधनाओं के बल पर समाधि की अवस्था को प्राप्त किया। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे सिद्ध महात्मा हैं, समय के अभाव के कारण उन सबका नाम यहाँ पर लेना संभव नहीं है। हम यहाँ पर एक तुलनात्मक, मैं आपको यहाँ पर एक तुलनात्मक विवरण देता हूँ कि आज जिन शक्तियों की पूजा कही जाती है, यानी कि आज जिन शक्तियों की पूजा करने को तंत्र कहा जाता है, उनकी विवेचना करी जाती है तंत्र के आधार पर, ठीक है, उनका वास्तविक रहस्य क्या है, उनका वास्तविक भेद क्या है। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक चीज़ जो है वो स्पष्ट कर दूँ कि मेरा किसी भी जाति विशेष को या समुदाय को या फिर किसी भी भगत की भावनाओं को ठेस पहुँचाने का कोई इरादा नहीं है, ठीक है। तंत्र मार्ग का एक साधक होने के नाते मैं केवल ये चाहता हूँ कि तंत्र की सही परिभाषा, उसका सही प्रारूप, उसका वास्तविक रहस्य आप लोगों के सामने आना चाहिए। हम क्या कर रहे हैं ये हमको पता होना चाहिए। हम जिस मार्ग पर चल रहे हैं हम उस मार्ग का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए और उस मार्ग का लक्ष्य क्या है, ठीक है, यानी कि उस मार्ग पर चलने के बाद हम जिस लक्ष्य पे पहुंचेंगे वो लक्ष्य क्या है, इसका हमें ज्ञान होना चाहिए।
अगर मैं स्वयं को एक तंत्राचार्य कहता हूँ, अगर मैं आगम और निगम तंत्र का बखान करने वाले भगवान शिव और माता पार्वती की संतान हूँ, मैंने शिव तत्व को अपने माता और पिता के रूप में धारण किया हुआ है, तो इस नाते मेरी ये नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि जिस प्रकार ब्रह्मा ने ब्रह्मा के मुख से वेदों का प्राकट्य हुआ था, ठीक उसी प्रकार मैं भगवान शिव के मुख मुख से निकले हुए तंत्र की सही विवेचना आप सबके सामने प्रस्तुत करूं। ये मेरी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि मैं उसके प्रारूप को, उसके छोटे से छोटे और बड़े से बड़े पहलू को आपके सामने लेकर के आऊँ। तो इसी कड़ी में आज हम लोग बात करेंगे bulaaki के बारे में, जो gramin tantra के अंदर प्रयोग होने वाले एक देवता हैं, यह एक ऊर्जा है या एक शक्ति है। अब कुछ लोग इन्हें बाबा bulaaki कहते हैं, कुछ लोग इन्हें बुलाकी मसान के नाम से जानते हैं, कुछ लोग इन्हें bulaaki, veer bulaaki कहते हैं। ठीक है, तो इनका जो स्थान है वो आगरा में है। इनको जो पूजने वाले लोग होते हैं, जो इनको पूजने के वाले साधक होते हैं, वो इनको देवता की श्रेणी में रखते हैं। मैं ये नहीं कहता कि इनकी पूजा करना गलत है या सही है, इनको देवता कहना गलत है या सही है, लेकिन ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या इनकी पूजा करने से हमें ब्रह्म तत्व या देव तत्व की प्राप्ति हो सकती है, या फिर ये दे, इस देवता के अंदर वो सामर्थ्य है कि ये हमें वो दिव्य अनुभूतियाँ करा सके जो कि एक साधक को वास्तविकता में होनी चाहिए। ठीक है, क्या ये बुलाकी मसान हमें मोक्ष या परम गति देने का देने का वो दम रखता है अपने अंदर? इन चीज़ों की हम लोग हम लोगों को सोचना चाहिए इनके बारे में, क्योंकि निश्चित सी बात है कि अगर आप एक देवता को अपना समय दे रहे हैं, अगर आप साधना क्षेत्र में किसी देवता के प्रति अपना समर्पण व्यक्त कर रहे हैं, तो आपको उस देवता के बारे में पूर्ण जानकारी जो है वो होनी चाहिए। ठीक है, अब क्या ये देवता हमें परम गति दे सकते हैं? अगर हाँ तो कैसे, और नहीं तो क्यों? ठीक है, मैं यहाँ पर bulaaki से जुड़े हुए कुछ तथ्य उजागर करूँगा, क्योंकि मैं यहाँ पे इनको ना ही बुलाकी मसान बोल रहा हूँ, ना ही इनको मैं veer bulaaki बोल रहा हूँ, ना ही इनको मैं बाबा bulaaki बोल रहा हूँ, मैं इनको केवल इनके नाम से बुला रहा हूँ, जो है bulaaki. ठीक है, मैं यहाँ पे bulaaki से जुड़े हुए कुछ तथ्य उजागर करना चाहता हूँ और चर्चा करना चाहता हूँ आप सभी से। और आप सभी श्रोताओं से मेरा अनुरोध है कि मेरी वाणी को एक साधक होने के नाते आप बौद्धिक रूप से समझने की कोशिश करिएगा और सम्मानपूर्वक अपनी सहमति या असहमति को व्यक्त करिएगा। मैं एक ध्यान मार्गी साधक हूँ, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैं ध्यान मार्ग के अंदर चीज़ों को परखता हूँ, ध्यान मार्ग के अंदर चीज़ों को जानने की कोशिश करता हूँ, और मैंने bulaaki के बारे में भी ध्यान मार्ग में जाने की कोशिश की है। मुझे जो बातें पता चली हैं मैं उन बातों के बारे में आप लोगों को अगली वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को उन चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो चीज़ें लोगों को पहले से बताई गई हैं या इंटरनेट पर अवेलेबल हैं वो चीज़ें, आप पढ़ सकते हैं जाकर के। आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर उन आर्टिकल्स के लिंक्स मिल जाएंगे, आप उनको जा कर के पढ़ सकते हैं, ठीक। और उसके बाद आप वापस आकर के मेरी बात को सुन सकते हैं और फैसला कर सकते हैं कि क्या मैं जो बात कह रहा हूँ वो सही है या गलत है। बाकी bulaaki की जो बातें मैंने अभी बोली कि क्या वो व्यक्ति को परम गति देने के लायक है, यदि हाँ तो कैसे और नहीं तो क्यों, इसके बारे में मैं बात करूँगा अगली वीडियो में। फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर जिन बातों को मैं कहना चाह रहा हूँ वो आप सुन लीजिए। तो सबसे पहले लोगों को ये बताया गया है इंटरनेट के ऊपर कि bulaaki जो है वो अयोनिज है। अयोनिज का अर्थ समझिए। अयोनिज का अर्थ होता है वो जिसका जन्म योनि से ना हुआ हो, यानी कि जो गर्भ से उत्पन्न ना हुआ हो, उसे अयोनिज कहा जाता है। हमारे पुराणों में अयोनिज संतानों के उदाहरण मिलते हैं हमें, ऐसी बात नहीं है। माता सीता अयोनिज थी, वो भूमि सुता थी, उन्हें भूमिजा कहा जाता था। वो राजा जनक को भूमि के अंदर प्राप्त हुई थी। महाभारत के अंदर वर्णित दो ऐसे पात्र थे जो अयोनिज थे, द्रौपदी और धृष्टद्युम्न, जिनका जन्म यज्ञ कुंड से माना जाता है, बताया गया है महाभारत के अंदर, ठीक है। तो क्या बुलाकी मसान अयोनिज है? जिसका जवाब है नहीं, क्योंकि जब भगवान श्री राम, भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री हनुमान जैसे देवता, जब इनको गर्भ से जन्म लेना पड़ा तो bulaaki अयोनिज हो ऐसा संभव ही नहीं है, ठीक है। bulaaki को masaan कहा जाता है और सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि masaan किसे कहा जाता है। masaan का अर्थ होता है तीन शमशानों में से एक ऐसा शमशान जो नदी किनारे स्थित हो। शमशान के तीन प्रकार होते हैं, तीन प्रकार के शमशान होते हैं। पहला होता है शमशान, दूसरा होता है अश्मशान और तीसरा होता है masaan. Masaan उसे कहा जाता है जो कि नदी किनारे जो शमशान स्थापित होते हैं उन्हें masaan कहा जाता है, ठीक है। इन नदी किनारे के जो शमशान होते हैं, इन शमशानों में जब किसी की आत्मा, किसी की प्रेत आत्मा आती है तो उसे masaan masaan बोला जाता है, ठीक है। लोग यहाँ पर ये उदाहरण, ये तत्व, यानी कि ये बातें बोलते हैं कि bulaaki का अर्थ होता है बालक और masaan का अर्थ होता है शमशान, यानी कि ऐसा बालक जो शमशान से संबंध रखता हो। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को ये भ्रम दूर कर देता हूँ कि वो बालक जिसका संबंध शमशान से है वो बुलाकी मसान नहीं है, वो बटुक भैरव है। वो पाँच वर्षीय बालक जिसने माता काली के क्रोध को शांत कर दिया था।
ठीक है, masaan का अर्थ केवल एक साधारण प्रेत होता है। इसीलिए मैंने बोला कि मैं bulaaki को यहाँ पे masaan नहीं बोलूँगा, क्योंकि मैं इसकी ऊर्जाओं के बारे में, इसके कार्यप्रणाली के बारे में अभी सशंकित हूँ। मुझे इसके बारे में अभी पूर्ण जानकारी जो है वो एकत्रित करनी है, उसके बाद मैं इसके निर्णय पे पहुँचूँगा कि ये क्या है। लेकिन फ़िलहाल के लिए ये कोई masaan नहीं है, ठीक है, क्योंकि masaan का अर्थ होता है वो प्रेत आत्मा जो किसी ऐसे शमशान में रहती हो जो नदी किनारे हो, ठीक है। तो bulaaki जो है वो अयोनिज नहीं है, क्योंकि प्रेत वो बनता है जिसका जन्म हुआ हो, और जन्म आज के समय में, कलयुग के समय में अयोनिज होना असंभव है, ठीक है। दूसरी बात करते हैं कि जो लोग कहते हैं कि bulaaki जो है वो शनिदेव का अवतार है, ठीक है, इसका, इसकी कथा भी है बाकायदा, इसकी इंटरनेट पर एक कथा भी अवेलेबल है जिसमें कि bulaaki को भगवान शनि का अवतार बताया गया है। ये भी संभव नहीं है, क्योंकि शनि जो है वो न्याय के देवता है, शनि जो है वो कर्म के देवता है, वो किसी के साथ में पक्षपात नहीं करते, वो किसी के साथ अन्याय नहीं करते, वो किसी को अकारण दंड नहीं देते, वो किसी को उसके कर्म से अधिक दंड नहीं देते। लेकिन यदि आप बुलाकी मसान का चरित्र पढ़ेंगे या bulaaki का चरित्र अगर आप पढ़ेंगे जो नेट पर अवेलेबल है, उसके अंदर ये बात लिखी गई है कि bulaaki ने अपने जिस गुरु को कलयुग में धारण किया था उसने उसी गुरु की हत्या कर दी थी। अब आप समझ सकते हैं कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर देवताओं के गुण हो या जिसके अंदर देव तत्व हो, वो अपने गुरु का वध नहीं कर सकता, ठीक है। और जिसके अंदर इतना विवेक नहीं है कि क्या सही है और क्या गलत है, वो शनि का अवतार कैसे हो सकता है? ये पहला कारण था। दूसरा कारण इसका ये है कि यदि आप भविष्य पुराण पढ़ेंगे तो भविष्य पुराण के दो खंडों में जितने अवतार हुए हैं, 28 कल्पों में जितने अवतार हुए हैं और आगे आने वाले 28 कल्पों में जो अवतार होंगे, उन सब का वर्णन है। और उसमें कहीं पर भी शनि के किसी भी अवतार को bulaaki नहीं कहा गया है। ये दूसरा कारण है कि bulaaki जो है वो किसी का अवतार नहीं है, वो एक साधारण प्रेत है। तीसरी बात, लोगों का ये कहना है कि bulaaki जो है वो भैरव, महाकाल और महाकाली की श्रेणी की शक्ति है। और इसका कारण ये बताया है कि bulaaki जो है वो खप्पर धारण करता है, ठीक है। और bulaaki के अलावा खप्पर धारण करने वाले केवल तीन देवता हैं, जो कि महाकाल हैं पहले, दूसरे हैं बाबा भैरवनाथ और तीसरे हैं माता महाकाली। तो bulaaki जो है वो अपने रूप में खप्पर धारण करता है, जिसके कारण से कि वो इनकी श्रेणी का देवता है। तो ये बात मैं आप लोगों की बुद्धि के ऊपर छोड़ता हूँ, आप लोग मुझे सोच करके बताइएगा खुद से कि हर, क्या वो हर शक्ति या फिर क्या वो हर इंसान जो खप्पर धारण कर लेता है, क्या वो महाकाल की श्रेणी का हो जाता है? क्या वो भैरव की श्रेणी का हो जाता है? क्या वो माता महाकाली की श्रेणी का हो जाता है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। bulaaki और भैरव, इनके अंदर उतना ही फ़र्क है जितना कि एक इंजीनियर और एक इलेक्ट्रिशियन में होता है। वो कैसे? उसके लिए हम एक उदाहरण लेते हैं कि अगर आपके घर में बिजली से संबंधित कोई परेशानी हो जाती है तो क्या आप उस बिजली के सामान को, प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने वाली सीधा कंपनी से इंजीनियर बुलाओगे, या फिर आप इधर उधर से किसी इलेक्ट्रिशियन को पकड़ोगे, उसको सौ पचास रुपये दोगे, वो आपका काम करके आपको दे देगा, है ना? इंजीनियर को कब बुलाया जाता है? जब आप अपना घर बनवा रहे हो, ठीक है, जब आप अपना घर बनवा रहे हो होंगे उस समय पे आप एक इंजीनियर बुलाएंगे, एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, जो कि आपके घर की पूरी वायरिंग बताएगा आपको कि कैसे होती है, कैसे करनी है। करेगा नहीं वो, कभी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक फिटिंग नहीं करेगा, वो सिर्फ आपको गाइड करेगा कि यहाँ पे ये तार लगानी है, यहाँ पे ऐसे छेद करना है, यहाँ पे इस तरीके से सुराख बनाने, ये करना है, वो आपको केवल गाइड करेगा, ठीक है। और उसकी वो फीस भी लेता है, ऐसी बात नहीं है। उस अगर इंजीनियर से आप कंसल्टेशन लोगे तो आप वो बाकायदा फीस लेता है कंसल्टेशन की, करेगा कुछ नहीं, सिर्फ बताएगा, लेकिन उसकी फ़ीस लेगा। तो यही फ़र्क होता है bulaaki में और बाबा भैरवनाथ में। वो ऐसे कि आपको कोई समस्या हुई, आपने bulaaki का आवाहन किया, वो आया, आपने भोग दिया, जो मैं सौ पचास रुपये की बात कर रहा था, और अपना काम करवाया, ठीक है। लेकिन जब आप साधना क्षेत्र में पैर रख रहे हो, जब आप शुरुआती दौर में हो, तो उस समय आप बाबा भैरवनाथ के प्रयोग से या फिर उनकी कृपा से आप उन रहस्यों को समझ पाओ जिससे कि आप अपने तंत्र के अंदर अपने घर का निर्माण कर सको। तो ये एक श्रेणी के देवता कैसे हो सकते हैं? यहाँ पे तो आप लोगों ने इनको महाकाल और महाकाली की श्रेणी का बता दिया, मैं तो इनको मैंने ये प्रूफ कर दिया कि ये भैरव की श्रेणी के भी नहीं है। खप्पर धारण करने वाला हर व्यक्ति भैरव की श्रेणी का नहीं हो जाता, दारू पीने वाला हर व्यक्ति भैरव की श्रेणी का नहीं हो जाता, मांस खाने वाला हर व्यक्ति भैरव की श्रेणी का देवता नहीं हो जाता। ये आप लोगों को खुद से समझना पड़ेगा, ये मेरे कहने से आप नहीं समझेंगे, ठीक है। चौथी बात जो मैं बोलूँगा कि जिन आर्टिकल्स की मैंने बात करी उन आर्टिकल्स में एक बात ये भी लिखी हुई है कि bulaaki के आगे सारे देवी देवता जो होते हैं वो हार मान लेते हैं, हाथ जोड़ देते हैं। कारण क्या है? कारण ये है कि वो बालक है और बालक जब बिगड़ जाए तो उसको संभालना मुश्किल हो जाता है। तो ये कारण है कि भाई साहब देवता इनके सामने हार मान लेते हैं। अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ बुलाकी मसान की प्रतिमा की, जो प्रतिमा पूजी जाती है bulaaki की, उसके अंदर उसकी बड़ी अच्छी खासी मूछें हैं, ठीक है। और उसको पूजने वाले देवता बताते हैं, उसको जो पूजने वाले भगत होते हैं वो बताते हैं कि ये बालक रूप में है, ये बालक है। तो आप लोग सोचिए कि क्या किसी बालक की मूछें हो सकती हैं, और वो भी इतनी भयानक, इतनी बड़ी बड़ी। क्या एक पाँच वर्षीय बालक कपाल में दारू पी सकता है? नहीं पी सकता, ठीक है, उसकी मूछें नहीं हो सकती।
ठीक है ना? तो या तो वो प्रतिमा गलत है, या तो उस प्रतिमा के साथ में जो bulaaki का विवरण दिया जाता है वो गलत है। ठीक है? और दूसरी बात कि चाहे कोई बालक हो, चाहे कोई स्त्री हो, चाहे कोई महात्मा हो, चाहे फिर वो कोई भी हो, जब वो अपने पापों की सीमा को पार कर देता है, जब वो अपने मनुष्यत्व को, मनुष्य मनुष्य तत्व को खो देता है और राक्षस तत्व को ग्रहण करता है या फिर दानवी तत्वों को ग्रहण करता है और वो उन दानवी तत्वों की पराकाष्ठा तक पहुंच जाता है, तो ईश्वर उसके अंत के लिए कोई ना कोई मार्ग जो है वो निकाल ही लेते हैं। ठीक है? तो चाहे बुलाकी मसान बालक रूप में हो, चाहे वो वृद्ध वृद्ध रूप में हो, चाहे वो जवान के रूप में हो, यदि वो अपने कर्मों को उस नीचता की हद तक लेके चला जाएगा तो देवता उसके अंत के लिए कोई ना कोई मार्ग निकाल ही लेंगे। वो बालक समझ के उसको विनाश करने के लिए छोड़ नहीं देंगे। ठीक है? और मैं यहाँ पे सभी शक्तियों की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि लेख में तो सभी शक्तियों के बारे में बोला गया था। मैं यहाँ पे केवल एक पाँच वर्ष के बालक की बात करूँगा। वो पाँच वर्ष का बालक है बटुक भैरव, जिस जिसने माता काली के क्रोध को, जिसको क्रोध को शांत करने के लिए भगवान शिव को उनके पैर के नीचे लेटना पड़ गया था, उन महाकाली के क्रोध को बटुक भैरव ने केवल अपने रुदन से और अपनी करुणा भरी आर्त आर्त पुकार से नियंत्रित कर लिया था, उनको शांत कर दिया था। तो एक ऐसा बालक जो जिसने माता काली के क्रोध को शांत किया हो, क्या वो एक ऐसे बालक के सामने हार मान जाएगा जिस बालक के कर्म खराब हो, जो बालक अपने जीवन काल में अपने गुरु की हत्या करके बैठा हो, क्या वो हार मान जाएगा उसके आगे? नहीं, ये संभव नहीं है, ये संभव ही नहीं है। मैं यहाँ पे केवल बटुक भैरव की बात कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे बोला ये गया था कि वो बाल रूप में है। तो अगर कोई शक्ति बाल रूप में अपना आतंक मचा रही है तो उसको नियंत्रित करने के लिए परमेश्वर ने भी बाल रूप में अपने अवतार लिए हैं, ऐसी बात नहीं है। अब जब यहाँ पे बाल रूप की बात हो ही रही है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि परमात्मा के वो बाल रूप कौन-कौन से हैं जो दुष्टों के नाश के लिए प्रकट हुए थे। उनमें सबसे पहला नाम आता है mehandipur balaji का। आप लोग balaji के रहस्य को समझिए। balaji का रहस्य क्या कहता है? balaji का अर्थ केवल हनुमान जी नहीं है, balaji का अर्थ होता है ईश्वर का बाल रूप। क्योंकि अगर balaji हनुमान जी होते तो तिरुपति में, तिरुपति में जो विग्रह स्थापित है भगवान नारायण का, उसे balaji नहीं कहा जाता। ठीक है, उसे भी तिरुपति balaji कहा जाता है।
तो अगर balaji को balaji हनुमान जी का रूप है या फिर हनुमान जी को balaji कहा जाता है, तो फिर तिरुपति balaji कैसे हुए? वो balaji ऐसे हुए कि वो नारायण का बाल रूप है। ठीक उसी तरीके से भगवान शिव का जो बाल रूप है उसे गृहपति कहा जाता है। आप लोगों ने भगवान शिव की वो फोटो देखी होगी अवश्य, जिसमें कि वो एक बच्चे के रूप में सो रहे हैं, साइड में त्रिशूल रख करके। वो भगवान शिव का गृहपति स्वरूप है, उसे balaji कहा जाता है, गृहपति balaji. ठीक है। mehandipur में हनुमान जी का जो बाल रूप स्थापित है उसे mehandipur balaji कहा जाता है। तिरुपति में जो नारायण का बाल रूप स्थापित है उसे तिरुपति balaji कहा जाता है। ठीक है। माता त्रिपुर सुंदरी का या माता आदिशक्ति का जो बाल रूप है उसे बाल त्रिपुर सुंदरी कहा जाता है। ठीक है। और भगवान भैरव का जो बाल रूप है उसे बटुक भैरव कहा जाता है, उसे भी balaji कहा जाता है। ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है कि कोई शक्ति अगर बाल रूप में अपना आतंक मचा रही है तो उसको नियंत्रित करने के लिए देवता हाथ पे हाथ धरे बैठे हुए हैं या फिर देवता आ, कुछ कर नहीं सकते, उसके सामने हाथ जोड़ लेंगे। अगर वो शक्ति बाल रूप में है और वो दुष्ट शक्ति है, वो अपना आतंक फैला रही है, तो उसे नियंत्रित करने के लिए भी परमेश्वर ने अपने बाल रूपों को प्रकट किया हुआ है। और हर देवता के बाल रूप जो हैं वो सृष्टि में उपस्थित हैं। ठीक है। तो आज की इस वीडियो के अंदर इतनी ही बातें हैं जो मैं कहूँगा, क्योंकि अगर मैं और बोलूँगा तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। पहले ही ये आधे घंटे की वीडियो हो चुकी है। तो आप लोग इंतज़ार करिएगा अगली वीडियो का, जिसके अंदर मैं आप लोगों को bulaaki के वास्तविक शक्तियों के बारे में बताऊंगा कि ये क्या कर सकता है, ये क्या नहीं कर सकता, ये मोक्ष देगा तो कैसे देगा, नहीं देगा तो क्यों नहीं देगा, इसका जन्म कैसे हुआ, क्या इसके रहस्य हैं, सब कुछ आपको बताऊंगा, लेकिन अगली वीडियो में। तो अभी के लिए इस वीडियो में केवल इतना ही। आप सभी लोगों को सुनने के लिए, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, आप लोगों का धन्यवाद। और आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में आप लोग अवश्य बताइए, अपनी बुद्धि से सोच करके, केवल इस आधार पे मत बताइएगा कि अरे इसने bulaaki के बारे में उल्टा सीधा कैसे बोल दिया, मैं इसकी ऐसी कर दूँ। नहीं, जो मैंने चीज़ें पहले स्टार्टिंग में बोली हैं उनको सोचिए, उनको समझिए, फिर ये सुनिए और फिर उन लेखों को पढ़िए जिनके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। आप लोगों को पता चल जाएगा कि मैं सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ। इनके साथ साथ मैंने एक लिंक और डाला है डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक में आपको बाबा काल भैरव की, बाबा बटुक भैरव की और बाबा कपाल भैरव के जन्म की कथाएं ज्ञात होंगी जो मैंने लिखा है। ठीक है, आप लोग उसे भी पढ़िए और उसके बारे में भी अपनी राय दीजिए। तो अभी के लिए इस वीडियो में मैं केवल मैं इसको यहीं विराम दूंगा, इस वीडियो को मैं यहीं विराम दूंगा। आप लोगों से मैं मिलता हूँ इस सीरीज़ की अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को जय श्री महाकाल, जय माँ भगवती।